नमस्कार दोस्तों एक वे फिर्शेस वाकत आपका आर्जे प्रोडक्शन में मैं आपका होस्त रज्जत इस समय हम खड़े हैं इंडियन रेल्वे का पहला केवर स्टेट प्रिज जो कि जमू और किश्मीर डिस्टर कर यासी में बनाया जा रहा है ये एक बहुत ही महत्पूर है हमारी इतनी सी कंप्लीट हुई है हम इस समय अगस्त के महीने के आपको लेटस्ट अप्टेट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर देख लीजिए यह सिंगल पॉइलान जितना कंप्लीट हुआ है अभी भी इसका काम चल रहा है जोरो जोरों से यहां देख यह फैब्रीकेशन यार्ट से स्कोपुशिंग किया जा रहा है इस साइड से यह हमारा जो सामने देख रहा है यह पर पर यह चोटा पिलर बनाया जाएगा इस साइड पर वह मुझे लगता है चोटा होगा बड़ उसी के तरह यह सिंगल पॉइलाओं यहां पर यह पिलर ब सामने दिखाने की कोशिच करता हूँ मैं आपको एक अच्छा माना जाए तो ब्रिच होगा ये अब आने वाले टाइम में कितना टाइम लगता है इसको बनाने में वो तो पता नहीं लग अभी कुछ कह नहीं सकते बट है कि जल्दी कम्प्रीट करिए जाएगा क्योंकि मुझ बैदर देख लिजिए कितना अच्छा सुहाना हम आपको हर चीज दिखाने की कोशिश करते हैं अगर आपको यह वीडियो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को क्योंकि हम इसी तरह की वीडियो लाते रहते हैं आप सबको पता है यहां देख लिजिए य यह हमारा टीवन यह सिंगल पाइल यह पूरा यहां तुछ से देख लिजिए यहां तक जो कंप्लीट हुआ है इसको अंजी खट प्रीज इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह जो एक यह वाली जो आप देख रहे हैं यह है यह खट है जो एक छोटी रिवर माना जाए तो इसको इसका नाम अंजी है यह देख लिए आपको चुम करके थोड़ा सा दिखाने की उकोशिश करकर आओंगा इसका नाम अंजी है और इस ब्रिज का नाम ही इसलिए अंजी काड ब्रिज दे दिया गया यहां देख लिए कितना अच्छा मोसम और अभी के समय भी इसका काम लगा हुआ है यहां देख लिए बैल्डिंग हो यह चोपी यहां यह हमारा सिंगल पॉइलन एक वार फिर से आपको बता दू मैं जितना यह कंप्लीट होए अगस्त के महीने में आपको यह अपडेट दे रहे हैं आने वाले समय में जैसे यह कंप्लीट होता है हम आपको सबसे पहले दिखाएंगे यहां पर देख लिए वैल्डिंग हो रही है यहां पर वैल्डिंग की जा रही है यह हमारा सिंगल पाइल उन एक बार फिट से आपको पता दू यह टी वान टैनल और टीटी टैनल को आपस में कनेक्टीट करेंगा यह ब्रिज इंडियन डेलवे का पहला केवल स्टेट प्रिज अगर आपको यह वीडियो चले प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को जय हिंद जय वारत मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में